एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल बच्चों। आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा टॉपिक नंबर 5.2। जी हाँ, ये 5.2 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 5.2 में पढ़ना क्या है तो ऑलरेडी हमको पता चल चुका है डिपॉजिट का मतलब क्या होता है, डिपॉजिट कौन इशू करता है, कब इशू करता है। जैसे कि आप लोगों को इसके पहले के लेक्चर में 5.1 में प्योरली मैंने बताया था डिपॉजिट कौन इशू करता है। डिपॉजिट एक शॉर्ट टर्म बोरोइंग है। यस, कंपनी को जब शॉर्ट टर्म लोन की जरूरत होती है, वर्किंग कैपिटल की जरूरत पड़ती है, तब कंपनी क्या इशू करती है, डिपॉजिट्स, राइट। हाँ, कंपनी कौन सी कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है पब्लिक से, कौन सी नहीं कर सकती, ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप वीडियो पे नए हो तो हमारा वीडियो 5.1 जरूर देखना, क्योंकि वहाँ पे एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट और उसमें बहुत सारी टेक्निकली जो ट्रिक्स है ना कि भाई ये कंपनी एक्सेप्ट कर सकती है, ये कंपनी एक्सेप्ट नहीं कर सकती। पब्लिक कंपनी को भी दो पार्ट में डिवाइड किया है, eligible public company and other than the eligible company, है ना। तीन वर्ड था, 100, 500, राइट। 100 करोड़ क्या होना चाहिए उनका बेटा, तो नेटवर्थ होना चाहिए, 500 करोड़ का टर्नओवर होना चाहिए और शेयर होल्डर का अप्रूवल होना चाहिए। अगर ये तीन कंडीशन पब्लिक कंपनी फुलफिल करती है तो ऐसी पब्लिक कंपनी को एलिजिबल पब्लिक कंपनी कहते हैं और यही कंपनी पब्लिक से भी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है। बट अगर आप ये तीन कंडीशन 100 करोड़, 500 करोड़ और अप्रूवल फ्रॉम शेयर होल्डर, ये कंडीशन कंप्लीट नहीं कर पाते हो तो आप पब्लिक कंपनी होके भी पब्लिक से डिपॉजिट का पैसा एक्सेप्ट नहीं कर सकते हो। ये हमने एक टेक्निकल वर्ड वहां पे सीखा था अच्छे से। आज हम पढ़ने वाले टर्म्स एंड कंडीशन। जी हाँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है बेटा, टर्म्स एंड कंडीशन। और बेटा अगर आप टेक्स्ट बुक में देखोगे तो टोटल 20 टर्म्स एंड कंडीशन दी गई, कितनी, 20 पॉइंट। तो ये यस लेंदी आंसर है पर इजी आंसर है, हमारे साथ पढ़ोगे तो टेक्निकली मैं कहूँ तो लिक्विड फॉर्म में कैसे सिखाना आपको वो मैं आपको इजी समझा दूंगा सिंपल लफ्जों में। बहुत प्यारी पीपीटी बनाई है मैंने आप लोगों के लिए। सो हम जाते हैं हमारी पीपीटी पे। अगर टेक्स्ट बुक से पढ़ रहे हो तो पेज नंबर 81 होगा और अपनी पीपीटी फॉलो कर रहे हो तो कोई इशू नहीं है, पीपीटी आपके लिए अवेलेबल है बेटा, ठीक है। सो शुरू करते हैं। The topic is deposit. पहले तो दिमाग में ये रख लो डिपॉजिट शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है बेटा। तो डिपॉजिट का जो भी पैसा कंपनी लेती है वो ऑलवेज किसके लिए लेती है बेटा, शॉर्ट टर्म। तो डिपॉजिट ऑलवेज क्या होता है बेटा, शॉर्ट टर्म होगा। और ये शॉर्ट टर्म मनी एक्सेप्ट करने के लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है जो आपको क्या करनी पड़ेगी बेटा, फॉलो करनी पड़ेगी। जी हाँ, सबसे पहला डिपॉजिट का अमाउंट। जी हाँ, हर कंपनी के लिए यहाँ पे तीन कंपनी है, एक है प्राइवेट कंपनी, एक है पब्लिक कंपनी। पब्लिक कंपनी में भी दो है, जैसे कि मैंने आपको कहा, एक है एलिजिबल और एक है अदर देन एलिजिबल। जो एलिजिबल कंपनी है वो कितना पब्लिक से एक्सेप्ट कर सकती है और कितना पैसा अपने मेंबर से एक्सेप्ट करेगी वो पड़ेंगे यहाँ पे। और जो अदर देन एलिजिबल है, पब्लिक कंपनी तो है बट उसने अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं किए तो वो पब्लिक से पैसा नहीं ले सकती। तो वो डिपॉजिट जब अपने मेंबर से लेंगे तो कितना परसेंट लेंगे वो हम पढ़ने वाले। Period and duration, minimum period सबको पता है 3 और मैक्सिमम कितना है 36 मंथ। जी हाँ, No demand deposits, secure unsecure deposit दोनों टाइप के हो सकते हैं। अपॉइंटमेंट ऑफ या एप्लीकेशन फॉर्म जॉइंट नेम पे ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। नॉमिनेशन, सर्कुलेशन एंड एडवर्टाइजमेंट। जी हाँ, जब आप डिपॉजिट के नाम के पैसे एक्सेप्ट करोगे तो मार्केट में क्या इशू करोगे? प्रोस्पेक्ट इशू नहीं करोगे, क्या इशू करोगे? डिपॉजिट। तो ऐसे टोटल अपने पास में टोटल ट्वेंटी, कितने बेटा? ट्वेंटी टर्म्स एंड कंडीशन है जो वन बाय वन आज के इस टॉपिक में हम कवर करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हो बस हो तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब करना भूलना मत, लाइक करना, बेल आइकन को हिट करना, क्योंकि ऐसे नए वीडियो आपको मिलते हैं रहेंगे। दोस्तों शुरू करते हैं आज की स्टोरी। सबसे पहला टर्म्स एंड कंडीशन, सबसे पहली टर्म्स एंड कंडीशन क्या है बेटा? अगर आप पब्लिक Deposits लेना चाहते हो या पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करना चाहते हो तो सबसे पहली कंडीशन है अमाउंट। जी हाँ, हर कंपनी अपने मर्जी से पैसे एक्सेप्ट नहीं कर सकती, there are the certain limit to accept the deposits. और ये फिलिंग द ब्लैंक्स में आपको फंसाते हो, ध्यान रखना बेटा। सबसे पहले private company, private company can accept deposit from its director, relative of director, not more than hundred percent of its aggregate. यहाँ पे वर्ड याद रखना बेटा, aggregate share capital and free reserve. ये aggregate share capital free reserve का मतलब होता है नेटवर्थ। जी हाँ, आपके नेटवर्थ से आप ज्यादा पैसा नहीं ले सकते, जितने आपके पास नेटवर्थ है, जितना आपके पास कैपिटल स्ट्रक्चर है, उसका हंड्रेड परसेंट ले सकते हो। किसके पास है? Member, relative, director and director के पास है। कौन? Private company. ये क्लियर हुआ? प्राइवेट कंपनी कितना परसेंट मंगा पाएगी बेटा? हंड्रेड परसेंट। किससे? मेंबर से, डायरेक्टर से और डायरेक्टर के रिलेटिव से। राइट माय डियर स्टूडेंट, किस चीज का hundred percent? Hundred percent of your share capital and free reserve, your share capital and free reserve. Second point आपको दिया है पब्लिक कंपनी। जी हाँ, पब्लिक कंपनी, बट वो पब्लिक कंपनी जो एलिजिबल नहीं है, इसका मतलब अदर देन एलिजिबल। मतलब क्या सर? वो कंपनी जिसने तीन क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं किए, वो कंपनी जो पब्लिक कंपनी तो है बट उसने हंड्रेड करोड़ का अपना नेटवर्क नहीं क्रिएट किया, या फिर फाइव हंड्रेड करोड़ का टर्नओवर नहीं कर पाई, या फिर शेयर होल्डर का प्रायर अप्रूवल नहीं है, ये तीनों में से कोई भी एक कंडीशन का फुलफिल नहीं करते हो तो आप पब्लिक कंपनी तो हो but you are not eligible to accept deposit money from the public. समझ में आया? ठीक है, तो पब्लिक कंपनी में भी दो कंपनी है, एलिजिबल और अदर देन एलिजिबल। तो जो कंपनी अदर देन एलिजिबल है, this company can not accept fresh deposit from the member. जी हाँ, Cannot accept fresh deposit from member if amount of such deposit is together with the previous deposits exceeds than the 25%. अगर आपका डिपॉजिट अमाउंट 25% से ज़्यादा हो रहा है प्रीवियस के कंपेयर में, तो आप, आप, आप पब्लिक या मेंबर से भी पैसे मंगा सकते नहीं हो of the paid up share capital. मतलब अगर पब्लिक कंपनी को पैसे मंगाने हैं तो 25% या 25% से लेस मंगवाने हैं, राइट माय डियर स्टूडेंट। हाँ, मतलब other than public company, other than eligible public company क्या करेगी, कितना परसेंट मंगाएगी, तो मैं कहूंगा less than 25% of share capital, share capital and free reserve, जिसको हम लोग नेटवर्थ भी कह सकते हैं। तो शेयर कैपिटल फ्री रिजर्व का 25% से कम मंगा सकती है, 25% मंगवा सकती है, उससे ज्यादा मंगा सकती नहीं है। और ये पब्लिक कंपनी, पब्लिक कंपनी तो है, बट वो किससे पैसे मंगा सकती है बेटा, सिर्फ और सिर्फ अपने मेंबर से। क्लियर, ये दोनों पॉइंट क्लियर हो गए। मतलब ये दोनों पब्लिक से मंगा सकते नहीं है, ये दोनों भी अपने मेंबर से, रिलेटिव से और डायरेक्टर से ट्वेंटी, ये लोग 25% तक मंगवा सकते हैं और ये लोग 100% तक मंगवा सकते हैं क्योंकि प्राइवेट कंपनी। बट वो कंपनी जो एलिजिबल है, वो कंपनी जो क्या है बेटा, एलिजिबल है, पब्लिक कंपनी। एलिजिबल का मतलब क्या है, समझ में आया ना बेटा, कि भाई साहब इसने क्या किया है, 100 करोड़ का क्या किया है बेटा, 100 करोड़ का इसका क्या है बेटा, नेटवर्थ है, 500 करोड़ का इसका क्या है बेटा, टर्नओवर है, और साथ साथ में इसके पास में क्या है बेटा, अप्रूवल है। किसका, शेयर होल्डर का, बाय स्पेशल रिजोल्यूशन। जी हाँ, स्पेशल रिजोल्यूशन से ये तीन कंडीशन है बेटा। किसी भी पब्लिक कंपनी को अगर पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करना है तो उसका नेटवर्क 100 करोड़ का होना चाहिए, 500 करोड़ का टर्नओवर होना चाहिए और स्पेशल रिजोल्यूशन लेना चाहिए अपने शेयर होल्डर से, तो ही पब्लिक कंपनी अपने पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है। फिलिंग द ब्लैंक्स में क्वेश्चन आएगा, बड़ा ध्यान से समझना। एलिजिबल पब्लिक कंपनी अपने मेंबर से भी पैसा मंगा सकती है और एलिजिबल पब्लिक कंपनी अपनी पब्लिक से भी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है, बट द कंडीशन कितना, तो यहां पे कहूंगा not more than 10%। Director, member और रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर से 10% ज्यादा का डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकती है। और पब्लिक से कितना करेगी बेटा, यहां पे लिखा है आपको नॉट एक्सिस, तो can not accept the fresh deposit if the amount of such deposit together with the previous deposit exceeds the 25%। इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि paid up, paid up share capital और फ्री रिजर्व से 25% से ज्यादा नहीं मंगाना है। नॉट, सिंपल लफ्ज में बोलूं तो not more than 25% of share capital of free reserve, और यहाँ पे not more than 10% of share capital of free reserve. ठीक है, सो अगर सिंपल लफ्जों में मैं तीनों को लिखने जाऊं और मुझे लिखने में प्रॉब्लम ना आए तो मैं क्या बोलूंगा, प्राइवेट कंपनी अपने मेंबर, रिलेटिव, डायरेक्टर और रिलेटिव से कितना मंगाएगी, 100% तक। किसका 100% बेटा, तो किसका हंड्रेड परसेंट बेटा? बार बार मैं यहाँ पे आपको रोक रहा हूँ, किसका hundred percent? Share capital and free reserve का हंड्रेड परसेंट मंगा सकती है, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा मंगा सकती नहीं है। तो ये एक वर्ड याद रख लेना, शेयर कैपिटल, शेयर बेच के जो पैसा है वो और जो भी रिजर्व है उसका जो टोटल अमाउंट होगा उसके इक्वल वैल्यू का अपन एक्सेप्ट कर सकते हैं deposit from the member, director, relative of director, कौन? प्राइवेट कंपनी, हंड्रेड परसेंट तक, ठीक है, हंड्रेड से ज़्यादा नहीं। पब्लिक कंपनी जो अदर देन एलिजिबल है वो कितना परसेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं? तो यहाँ पे लिखा है ट्वेंटी फाइव परसेंट। किसका ट्वेंटी फाइव परसेंट? तो same word, share capital and free reserve का। और उसी तरह अगर मैं बात करूं एलिजिबल पब्लिक कंपनी, तो एलिजिबल पब्लिक कंपनी मेंबर से भी पैसा मंगा सकती है, डिपॉजिट का पैसा मेंबर से भी एक्सेप्ट कर सकती है और पब्लिक से भी। मेंबर से कितना? नॉट मोर देन टेन परसेंट, और पब्लिक से कितना? तो नॉट मोर देन ट्वेंटी फाइव परसेंट। और ओवरऑल अगर टुगेदर करूँ तो थर्टी फाइव परसेंट टोटल बोलूँ मेंबर या पब्लिक का मिला के तो, तो एग्जाम में प्लीज देखना एलिजिबल पब्लिक कंपनी पब्लिक से कितना एक्सेप्ट कर सकती है, फिलिंग द ब्लैंक्स में तो not more than twenty five percent of their share capital free reserve, right. पहला कंडीशन समझ में आया सबको। सेकेंड कंडीशन वहां पे और बोला है, अच्छा आपकी पहली कंपनी कौन सी थी? प्राइवेट कंपनी। कौन सी कंपनी थी बेटा? प्राइवेट। दूसरी कंपनी कौन सी थी? पब्लिक। और तीसरी कंपनी कौन सी है? गवर्नमेंट। तो समझ में आ गया, प्राइवेट कंपनी कितना परसेंट मंगा सकती है? हंड्रेड परसेंट से ज्यादा मंगा सकती नहीं है, not more than hundred percent. Public company में दो कंपनी बना देता हूं मैं, पब्लिक कंपनी में दो कंपनी बना देता हूं। पहली कंपनी है वो है आपकी अदर देन एलिजिबल और दूसरा है एलिजिबल। तो अदर देन एलिजिबल है वो कितना? नॉट मोर देन ट्वेंटी फाइव परसेंट। और एलिजिबल पब्लिक कितना बेटा? एलिजिबल कंपनी है तो कितना मंगाएगी, कितना मंगाएगी? तो वहां पे दो पार्ट हैं, मेंबर से नॉट मोर देन टेन परसेंट और पब्लिक से कितना? Not more than twenty five percent, right. समझ में आया? और गवर्नमेंट कितना? थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है। ये सिंपल फंड आपको समझ में आ गया। तो government company can accept the deposit from पब्लिक नॉट एग्जिस्ट मतलब not more than 35% of paid up share capital और फ्री रिजर्व। ये दिमाग में बिठा लो, पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व की बात है, ठीक है। तीनों कंपनी हो गए। नेक्स्ट है पीरियड। पीरियड सबके माइंड में सेट करके रखो, ये फिलिंग द ब्लैंक्स में कहीं ना कहीं आएगा, ऑलरेडी मैंने आपके लिए हाईलाइट करके रखा है वहां पे। No deposit can be accepted और renewed which is to be repaid. अब मिनिमम पीरियड क्या बोला यहाँ पे बेटा? मिनिमम पीरियड कितना महीना बोला? 6 मंथ। कितना महीना बेटा? 6 मंथ, मिनिमम 6 मंथ और मोर देन कितना बेटा? 36 मंथ। तो कोई भी कंपनी डिपॉजिट मिनिमम 6 मंथ के लिए होगा और मैक्सिमम 36 मंथ के लिए वो एक्सेप्ट करना चाहे तो कर सकती है, उससे ज्यादा के लिए नहीं। बट कुछ ऐसे सरकमस्टेंस हैं जहां पे ये रूल चेंज हो सकता है। एग्जाम्पल, अ सर्टन सरकमस्टेंस, क्या बोला यहाँ पे हमने बेटा? Certain circumstance a company may be accept deposit repayable earlier, 6 महीने से पहले, then the 6 month to meet the short term need. जी हाँ, कब? 6 महीने से पहले एक्सेप्ट कर सकती है। Such deposit must have a tenure of minimum 3 months. कितने महीने के लिए? 3 मंथ्स के लिए, ठीक है। And the amount of such deposit can not be more than 10%। जी हाँ, अगर 6 महीने के पहले के लिए आप एक्सेप्ट कर रहे हो तो एक तो कंडीशन ब्रेक कर रहे हो, तो वहां पे क्या बोला है? नॉट मोर देन 10%, 10% ज्यादा एक्सेप्ट नहीं कर सकते हो। किसका 10%? तो फिर से आंसर वही है, शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व। आपकी कंपनी में जितना भी शेयर कैपिटल बेच के पैसा आया है और कितना आपके पास फ्री रिजर्व पड़ा, उन दोनों को कंबाइन करो और जो अमाउंट आएगा उसका 10%। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने शेयर बेच के कंपनी में 1 लाख रुपया जमा किया है, my share capital is 1 lakh और मेरा रिजर्व है 50,000, सो टोटल मेरे पास कितना आ गया बेटा? 1,50,000 का 10%। उससे ज्यादा डिपॉजिट आप एक्सेप्ट कर सकते नहीं हो। सर दूसरी बात यहाँ पे कही गई आपको, under the certain circumstance on the request of the depositor company may be premature. जी हाँ, कंपनी क्या कर सकती है बेटा? कंपनी प्री मैच्योरिटी मतलब प्री मैच्योरिटी रिपेमेंट करना चाहे तो कर सकती है। Company may also renew the deposit within the same terms issue and it will be condition as a fresh deposit. जी हाँ, नॉर्मली रूल क्या बोलता है बेटा? मिनिमम 6 मंथ मैक्सिमम 36 मंथ, ये ड्यूरेशन है नॉर्मल सभी के लिए। बट कुछ ऐसे स्पेशल सर्कमस्टेंस हैं जहाँ पे अगर कंपनी चाहे तो 3 मंथ्स के लिए भी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है, प्री मैच्योरिटी में भी रीपेमेंट कर सकती है। और अगर 3 मंथ्स के लिए डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है शॉर्ट टर्म के लिए तो कितना एक्सेप्ट करेगी? फिर वो 25% एक्सेप्ट नहीं करेगी, कितना परसेंट एक्सेप्ट करेगी? 10%। राइट माय डियर स्टूडेंट, समझ में आया इतना आप लोगों को? चलिए आगे जाते हैं हम लोग। ओके, यहाँ पे बहुत सिंपल लफ्ज में थर्ड पॉइंट बोला। पहला हमने पढ़ा अमाउंट, दूसरा हमने पढ़ा duration, terms and period, third हम लोग पढ़ रहे हैं नो डिमांड Deposits। सर ये याद रखना, जब भी आप डिपॉजिट करते हो मनी बैंक में, बैंक में तो हम लोग अपने जब, जब मर्जी पड़ते तब जाके पैसे ले लेते हैं। बैंक में भी दो टाइप के डिपॉजिट होते हैं, एक डिमांड डिपॉजिट और एक टाइम डिपॉजिट। जैसे कि फिक्स डिपॉजिट कर दिया, रिकरिंग डिपॉजिट कर दिया, तो पाँच साल के लिए आपने पैसा जमा किया तो पाँच साल बाद ही वो पैसा आपको रिटर्न मिलेगा, राइट। अगर आप आपकी कंडीशन ब्रेक करते तो वो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम करते। उसी तरह यहाँ पे भी कंपनी जब आपसे डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है तो वो डिमांड डिपॉजिट होता नहीं है, वो होता है आपका टाइम डिपॉजिट। जी हाँ, नो डिमांड डिपॉजिट। एक बार आपने कंपनी को पैसा दे दिया और आपने आपका पीरियड लॉक कर दिया कि मैं बारह महीने के लिए डिपॉजिट का पैसा दे रहा हूँ, तो आफ्टर ट्वेल्व मंथ आपको वो रिपे करेंगे। मैंने ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए पे किया तो ट्वेंटी फोर, मैंने थर्टी सिक्स मंथ के लिए पैसा दिया तो after completion of thirty six month they will repay, not before that duration. अगर बिफोर that duration आप रीपेमेंट लेने जाते हो तो आपका इंटरेस्ट रेट वो लोग कम कर देंगे, राइट, क्योंकि आप आपकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या कर रहे हो बेटा, ब्रेक कर रहे हो, राइट। तो कंपनी can not accept और renew the deposit repayable on demand, ठीक है। जितने भी Deposits होते हैं वो कौन से डिपॉजिट होते हैं बेटा, टाइम डिपॉजिट होते हैं। समझ में आया बेटा? टाइम डिपॉजिट का मतलब, टाइम डिपॉजिट मतलब जो ड्यूरेशन के लिए आप लोग लॉक करते हो या जो ड्यूरेशन के लिए आपको डिपॉजिट कंपनी को देते हो उस समय तक आपको वेट करना पड़ेगा। जब जरूरत पड़ी जाके कंपनी में डिमांड किया वो लोग आपको रीपे करेंगे, ऐसा होने वाला नहीं है। इसीलिए सिंपल शब्दों में लिखा है no demand deposit. Next condition है, क्या डिपॉजिट मोस्टली कौन से नेचर के होते हैं? तो मोस्टली कंपनी इशू करती है unsecured nature, but nowadays company ने सिक्योर डिपॉजिट भी इशू करना शुरू कर दिया है। A company can accept the secured or unsecured deposits which should be clearly mentioned on a circular or advertisement. जी हाँ बेटा, कंपनी कौन से टाइप के डिपॉजिट इशू करने वाली है या एक्सेप्ट करने वाली है वो उसके सर्कुलर में या उसके एडवर्टाइजमेंट में क्लियरली डिक्लेयर होता है कि ये जो डिपॉजिट है वो सिक्योर्ड है और ये जो डिपॉजिट है वो अनसिक्योर्ड है। Simple. If company offer secured, जी हाँ, बात जब सिक्योरिटी आती है ना तो ट्रस्टी को अपॉइंट करना पड़ता है, तो ध्यान देना। If the company offer secure deposit has to be create charge on tangible assets. पहले दो चीज समझ के रखो, जब भी वर्ड आपको सिक्योर्ड आएगा तो सिक्योर्ड में दो कंडीशन ओपन होती है। एक तो होगा चार्ज ऑन असेट्स, मतलब कि आपको कुछ असेट्स चार्ज मिलेंगे, मतलब कि आपके नाम पे आपके टाइटल कर दिए जाएंगे। जब तक कंपनी आपके पैसे रीपे नहीं करते तब तक आपके हाथ में उसकी ओनरशिप रहती है। If company fail to pay you can sell the assets, right. और साथ साथ में कंपनी क्या बनाती है, ट्रस्ट डीड। क्या बनाती है बेटा? ट्रस्ट डीड। ट्रस्ट डीड के थ्रू असेट्स को सिक्योर किया जाता है। यस, बी केयरफुल। तो अगर टेंजिबल, अगर सिक्योर्ड है तो आपको टेंजिबल असेट्स मिलेंगे within the 30 days from the pace of the deposits, right my dear student. तो टोटल हमने कितने पॉइंट पढ़ लिए? 4 पॉइंट पढ़ लिए। फिफ्थ पॉइंट पे जाते हैं, टर्म्स, सिंपल, सिर्फ टर्म्स एंड कंडीशन हम डिस्कस कर रहे हैं, आराम से समझो बेटा। जी हाँ, जब भी आपको डिपॉजिट करना होता पैसा, आप जब कंपनी को पैसे डिपॉजिट कर दो, मोस्टली होता क्या है, कंपनी एडवर्टाइजमेंट करती है और एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपको इनवाइट करती है, आइए और कंपनी को डिपॉजिट जमा करिए, कंपनी को पैसे की जरूरत है, कंपनी को शॉर्ट टर्म मनी की रिक्वायरमेंट है। अगर आपके पास एम्प्ले मनी है तो rather than go to the bank, company में पैसा डिपॉजिट करो, कंपनी आपको मोर इंटरेस्ट रेट पे करेगी। बट जब भी आप पैसे देने जाते हो कंपनी को, तो कंपनी को आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म भर के देना होता है। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। Company has to provide, company क्या प्रोवाइड करती है बेटा आपको? Application form. It should contain, इसके एप्लीकेशन के फॉर्म में लिखा होता है, डिक्लेयर करना पड़ता है, आपसे लिखवाया जाता है बाय एप्लीकांट क्या, that deposit he making is not made out of the any money borrowed. ये जो पैसा आप कंपनी को डिपॉजिट के नाम का दे रहे हो, ये पैसा आपने किसी और से उधार लेके नहीं आए हो, ये आपका पैसा है और आप कंपनी को अपनी मर्जी से डिपॉजिट कर रहे हो by him from another person. Simple. जब भी आप कंपनी को पैसा डिपॉजिट करोगे तो कंपनी आपसे एक फॉर्म साइन कराएगी, वो फॉर्म को कहते हैं डिक्लेरेशन फॉर्म। क्या कहते हैं बेटा? डिक्लेरेशन फॉर्म। ये डिक्लेरेशन में एप्लीकेंट से क्या लिखा जाता है? The money deposited by him it is not borrow by any other person या not borrow from any other person, दूसरे से उधार लेके नहीं आए, क्योंकि ये कौन सा डिपॉजिट है बेटा? डिमांड डिपॉजिट नहीं है। ये कौन सा डिपॉजिट है? टाइम डिपॉजिट है, राइट। डिमांड डिपॉजिट होगा तो तुम आके रोज जान खाओगे, अरे मैंने उससे उधार लिया है, मुझे रिटर्न दे दो पैसा। ऐसे जीत वीत करने वाले लोगों के लिए ये नहीं है, इनको पहले ही डिक्लेयर करना पड़ता है ये पैसा मेरा है, मैंने किसी और से डिपॉजिट बोरो नहीं किया है, so please accept this deposit, तो ही कंपनी ये पैसा लेगी। हाँ, जब आप डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हो तो आपको वहां पे रिसिप्ट मिलेगी, वो रिसिप्ट पे अगर आपको एक से ज्यादा लोगों का नाम लिखवाना है तो लिखवा सकते हो, एक से ज्यादा पर तीन से ज्यादा नहीं। Yes, company can accept deposits in joint name. Yes, ये फीलिंग दे जाएगा, it not more than 3 name, मतलब कम से कम आप कितना नाम, ज्यादा से ज्यादा आप कितने लोगों का नाम ज्वाइन कर सकते हो, 3 नेम ज्वाइन कर सकते हो डिपॉजिट रिसिप्ट पे। तो you can jointly deposit the money in the company. Yes, साथ ही साथ अगर आपको आपके डिपॉजिट करते समय आपको ऐसा लगता है कि फ्यूचर में आप नहीं रहोगे और आपको किसी को एज अ नॉमिनी रखना है तो रिसिप्ट में आप नॉमिनी भी रख सकते हो। Every depositor at any time, कभी भी, कोई फिक्स टाइम नहीं है कि डिपॉजिट डिपॉजिट करते समय या डिपॉजिट एक्सेप्ट करते समय नाम देना है। आप कभी भी, आपकी जो मैच्योरिटी टाइम है तीन मैक्सिमम थ्री इयर्स है, थर्टी सिक्स मंथ है, छः महीने से थर्टी सिक्स मंथ के बीच में कभी भी आप चाहो तो आपके नॉमिनेशन नॉमिनी का नाम वहाँ पर लिखवा सकते हो। As a right to nominate any person as a nominee in the event of the death the depositor. जी हाँ, अगर डिपॉजिटर की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाती है या वो इंसेंट हो जाता है या उसको लगता है कि फ्यूचर में कोई उसके साथ में ट्रबल हो सकती है तो वो पैसा किसी और को मिल जाए, तो नॉमिनेशन अगर रखना है तो रख सकते हो। तो बहुत आसान सात पॉइंट पड़े थे, एक बार रिकॉल कर लेते हैं फटाफट अपन सात पॉइंट को। बच्चों टर्म्स एंड कंडीशन बीस है पर बहुत ईजी है, मैंने आपको बहुत सिंपल लैंग्वेज में पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहला अमाउंट ऑफ डिपॉजिट, फटाफट बोलो, पहले समझो आंसर कैसे लिखोगे। अमाउंट ऑफ डिपॉजिट तो पहले सवाल करना है कंपनी कितनी है, एक्सप्लेनेशन में आपको लिखना है पहली कंपनी कौन सी है बेटा, प्राइवेट, दूसरी कंपनी कौन सी है बेटा, पब्लिक, और तीसरी कंपनी कौन सी है, गवर्नमेंट। और यहां पे अपने समझने के लिख दो share capital plus free reserve. जी हाँ, अब जो भी परसेंटेज हो गए वो शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व के होने वाले हैं बेटा। तो यस, प्राइवेट कंपनी को कितना परसेंट है, तो यहां पे लिखूंगा not more than hundred percent, not more than hundred percent किसका, शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व का। हंड्रेड परसेंट ज्यादा पैसा वो अपने मेंबर, डायरेक्टर और रिलेटिव से, रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर से एक्सेप्ट कर सकता नहीं है, मतलब हंड्रेड परसेंट तक एक्सेप्ट कर सकता है। अगर मैं बात करूं एलिजिबल पब्लिक कंपनी की, तो यहाँ पे पब्लिक कंपनी को दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक को लिखते हैं एलिजिबल और दूसरे को लिखते हैं अदर देन एलिजिबल। ठीक है, तो जो अदर देन एलिजिबल है वो कितना एक्सेप्ट करेगा, अदर देन एलिजिबल 25% से ज्यादा नहीं, not more than, not more than 25% of share capital free reserve. वो पैसा किससे लेगा, अपने मेंबर से, रिलेटिव से, डायरेक्टर और रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर से। एलिजिबल पब्लिक कंपनी में दो जगह से पैसे आएंगे, मेंबर से भी आ सकते हैं और पब्लिक से भी आएंगे। मेंबर से टेन परसेंट से ज्यादा नहीं, not more than, not more than ten percent of share capital free reserve, और पब्लिक से not more than twenty five percent. ठीक है, क्लियर हुआ सबको। और गवर्नमेंट कंपनी कितना एक्सेप्ट कर सकती है, तो not more than thirty five percent किसका, तो शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व का। क्लियर, सिंपल हो गया आपके लिए। Sir what is the maturity period, tenure क्या होता है, तो टेन्योर है मिनिमम, याद रखना डिपॉजिट का मिनिमम मैच्योरिटी पीरियड है सिक्स मंथ और मैक्सिमम कितना है बेटा? 36 मंथ। अगर एग्जाम में फिलिंग द ब्लैंक्स में आता है मैच्योरिटी पीरियड मिनिमम कितना है तो 6 मंथ, मैक्सिमम कितना है 36 मंथ्स। हाँ, बट सम स्पेशल सर्कमस्टेंस में अगर कंपनी चाहे तो 3 मंथ्स के लिए भी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है और प्री प्री मैच्योरिटी भी रिपेमेंट करना चाहे तो कर सकती है। नो डिमांड डिपॉजिट, मतलब कि जितने भी डिपॉजिट है वो कौन से डिपॉजिट है बेटा? टाइम डिपॉजिट है। मतलब कि डिपॉजिटर को उसका पैसा रीपे तभी किया जाएगा जब उसकी मैच्योरिटी पीरियड आएगी, जब उसकी ड्यू डेट आएगी। बिफोर ड्यू डेट आपको जब जरूरत है और आप जाके डिमांड करोगे तो आपको रीपे मिलने वाला नहीं है। जी हाँ, कंपनी सिक्योर डिपॉजिट भी इशू कर सकती है और अनसिक्योर भी डिपॉजिट इशू करती है, पर किस टाइप का डिपॉजिट इशू होने वाला है वो उसके एडवर्टाइजमेंट में या फिर सर्कुलर में मेंशन करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फॉर्म, जी हाँ, जब भी वर्ड आए एप्लीकेशन का तो वहां पे वर्ड याद रखना, डिक्लेरेशन करना पड़ेगा। जी हाँ, जब भी कंपनी अपने मेंबर से या पब्लिक से डिपॉजिट का पैसा एक्सेप्ट करती है तब वो अपने मेंबर या अपने पब्लिक से एक डिक्लेरेशन करवाती है। वो डिक्लेरेशन में क्या लिखवाना है? The money is deposited to the company is not borrow by him from any other person. किसी और पर्सन से इसने पैसे उधार नहीं लिए, ये एप्लीकेशन फॉर्म में डिक्लेयर करना पड़ेगा बच्चा। जी हाँ, जॉइंट नेम, तो यहाँ पे joint name, yes, at the time of deposit the depositor can keep the joint name. वो मिनिमम 2 लोग और मैक्सिमम कितने लोगों को ज्वाइन कर सकता है? 3 people, not more than 3 people can be joint name. Yes, nominee within the period of 6 to 36 month, जो भी उसका ड्यूरेशन है, एट एनी टाइम, क्या बोलो बेटा, एट एनी टाइम, जब चाहिए तब डिपॉजिटर नॉमिनी का नाम मेंशन करना चाहे तो कर सकता है। On the event of the death, है ना, बिफोर बिफोर द रिडीमेबल या बिफोर द रीपेमेंट, अगर डिपॉजिटर की डेथ हो जाती है तो उसके नॉमिनी को पैसा मिल जाएगा। ये 7 पॉइंट हमने पढ़े, 3 पॉइंट मैंने पीछे रखे क्योंकि थोड़े से बड़े हैं, यहाँ पे प्यार से समझ जाओ बेटा। एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर, जैसे कि हमने पढ़ा था ना कि डिबेंचर इशू करते समय हमको क्या करना है, तो प्रोस्पेक्ट इशू करना है, लेटर ऑफर इशू करना है या ऑफर लेटर इशू करना है। शेयर इशू करते समय भी कंपनी 3 टाइप के डॉक्यूमेंट इशू करती है, प्रोस्पेक्टर, लेटर ऑफर या offer letter. My dear student, कब? जब कंपनी पब्लिक से पैसा लेती है तो प्रोस्पेक्ट इशू करती है, जब कंपनी शेयर होल्डर से करती है तो ऑफर लेटर, और अगर कंपनी प्राइवेटली लेती है तो लेटर ऑफर इशू करती है। उसी तरह जब कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट करेगी ना तो डिपॉजिट में भी 2 चीज इशू होती है, या तो सर्कुलर इशू कर दिया जाएगा या तो कंपनी मार्केट में एडवर्टाइजमेंट करेगी। अगर मेंबर रिलेटिव डायरेक्टर रिलेटिव से ले रहे तो सर्कुलर दे दो, उनको पढ़ने दो और उससे पैसे ले लो।
और अगर आप पब्लिक से पैसे ले रहे हो तो आपको एडवर्टाइजमेंट देनी पड़ेगी। और एडवर्टाइजमेंट की कुछ रूल्स है, एडवर्टाइजमेंट में बहुत सारे ऐसे कंटेंट हैं जो आपको डिक्लेयर करने पड़ेंगे, इन डिटेल में देखते हैं। इसीलिए ये दो पॉइंट को अलग रखा है, सात पॉइंट को अलग रखा है, टोटल ट्वेंटी पॉइंट का आंसर है बेटा। तो जरा ध्यान से समझो, इजी है, सिर्फ समझना है कि एडवर्टाइजमेंट के अंदर क्या क्या लिखना जरूरी है। जी हाँ, जब भी कंपनी डिपॉजिट के नाम का पैसा एक्सेप्ट करेगी पब्लिक से, if company invite deposit from its member it issue the circular. Clearly बोला है, अगर वो पैसा अपने मेंबर, डायरेक्टर और रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर से पैसा मंगा रही है तो क्या डिक्लेयर करेगी? Circular. But if the company क्या करेगी बेटा, इनवाइट करेगी किसको? From a public. याद रखना, और हर एक कंपनी पब्लिक से पैसा नहीं मंगा सकती है, सिर्फ एलिजिबल पब्लिक कंपनी ही पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है। और वो एलिजिबल पब्लिक कंपनी जब डिपॉजिट एक्सेप्ट करती पब्लिक से तो उसे मार्केट में क्या इशू करना पड़ेगा बेटा? एडवर्टाइजमेंट। जी हाँ, प्रोस्पेक्टर नहीं बांटते, डिक्लेयर करते एडवर्टाइजमेंट में कि कंपनी को पैसे की जरूरत है जिसे डिपॉजिट करना है, ये ड्यूरेशन में आके डिपॉजिट कर दीजिए। Company has to issue the advertisement. तो क्वेश्चन आ सकता है, explain the content of circular और एडवर्टाइजमेंट। जब भी आप सर्कुलर बनाओ और जब भी आप एडवर्टाइजमेंट बनाओ तो उसमें कौन कौन से पॉइंट आ जाने चाहिए, ठीक है। सो बी केयरफुल, सर्कुलर में क्या होना चाहिए और एडवर्टाइजमेंट दोनों में कॉमन ही चीजें दी गई है। तो सबसे पहले वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई statement about the financial position, company की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है वो पहले आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा। Second, portion of secured and unsecured deposit of fresh issue. जी हाँ, कंपनी सिक्योर्ड इशू कर रही है या कंपनी अनसिक्योर्ड डिपॉजिट इशू कर रही है वो डिक्लेयर करना है, राइट। फिर क्रिएट, बेटा कंपनी जब भी उधार लेगी ना तो ये याद रखना बेटा, कंपनी को बताना पड़ेगा credit rating, credit rating agency only, वहां पे बोला है ओनली एलिजिबल पब्लिक कंपनी, जो भी एलिजिबल कंपनी है पब्लिक से पैसे लेने वाली है तो उसे ये पॉइंट फॉलो करना ही पड़ेगा। अपने आप को क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट रेटिंग है ना, इसे स्टार मार्क रहता है ना, पर यहाँ पे स्टार नहीं रहता है, ए ए ए ए ए इस तरह से अलग अलग रेटिंग होती है, जो क्रिसिल या फिर केयर ऐसी दो इंडिपेंडेंट एजेंसी है, उनसे अपने आप को रेटिंग करवानी है। और जो रेटिंग देंगे वो वो रेटिंग आपको यहाँ पे लिखनी है, क्योंकि अगर उन्होंने डी दे दिया तो डिफॉल्टर कंपनी कहलाएगी, सी दे दिया तो हाई रिस्क है, सी सी दे दिया तो हाई रिस्क की है, सी दिया तो रिस्की कंपनी है। तो आपकी रेटिंग देख के इन्वेस्टर या एप्लीकेंट डिसाइड करेगा कि आपको पैसे देने चाहिए या नहीं देने चाहिए। तो तीन चीज आपकी क्या बताइए, सबसे पहले फाइनेंशियल पोजीशन, फिर आप बताइए कि कितना पोर्शन आप सिक्योर्ड इशू कर रहे हो, कितना पोर्शन अनसिक्योर्ड। थर्ड, आपकी क्रेडिट रेटिंग बताइए बाय द रेटिंग एजेंसी, अपने द्वारा नहीं, इंडिपेंडेंट रेटिंग एजेंसी से जो रेटिंग मिलेगी वो रेटिंग एडवर्टाइजमेंट में होनी चाहिए। फिर डिटेल्स द स्कीम, आप क्या स्कीम दे रहे हो, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हो, वो सब यहाँ पे लिखना है। Name of the deposit trustee, अगर बी केयरफुल, अगर आप पब्लिक से पैसा ले रहे हो और अगर आप सिक्योर्ड क्या करो बेटा, सिक्योर्ड डिपॉजिट इशू कर रहे हो, तो आपको name of the deposit trustee भी मेंशन करना पड़ेगा। Amount due toward the deposit of any, हाँ, और ये भी लिखना पड़ेगा अगर प्रीवियसली आपने डिपॉजिट को इशू किए तो उनका कितना पैसा अभी भी देना बाकी है। आराम से सर, हाँ, और ये पॉइंट ऊपर नीचे करने तो कर सकते हो। तो सबसे पहले अपनी फाइनेंशियल पोजीशन बता दो, फाइनेंशियल पोजीशन बता दिया, फिर बताओ आप कितना सिक्योर्ड कितना अनसिक्योर्ड इशू करने वाले हो, फिर अपनी क्रेडिट रेटिंग से रेटिंग जो आई है वो मेंशन करना पड़ेगा। साथ साथ में आपको बताना पड़ेगा कि क्या आपने प्रीवियसली कोई ड्यू अमाउंट है, साथ में आपने किसको डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट किया अगर सिक्योर डिपॉजिट इशू कर रहे हो तो। फिर से अगर सिक्योर डिपॉजिट इशू कर रहे हो तो ही डिपॉजिट ट्रस्टी मेंशन करना है, तो ही असेट्स चार्ज पे जाएंगे, अदरवाइज जरूरत नहीं है। The detail of the scheme, जी हाँ, क्या स्कीम प्रोवाइड कर रहे हो वो भी लिख दीजिए। राइट माय डियर स्टूडेंट, तो कितनी बातें ध्यान रखनी है आपको, ये छह बातें ध्यान रखनी है एडवर्टाइजमेंट के लिए। चलिए देखते हैं, filing the circular and advertisement with the registrar. Sir एक बार आपका क्या हो गया, रजिस्ट्रार के पास आपने सर्कुलर बनाया, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट कर लिया आपने, हम वही पॉइंट पढ़ रहे हैं अभी भी। देखो बेटा, सर्कुलर एंड एडवर्टाइजमेंट में पहला पॉइंट ए, सबसे पहली कंडीशन क्या है, आपको कंटेंट बताने। दूसरा पॉइंट, आपने जो भी आपकी एडवर्टाइजमेंट या सर्कुलर बनाया है वो एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर आपको जाके किसको सबमिट करना है, रजिस्ट्रार को सबमिट करना है। किसको सबमिट करना है बेटा, रजिस्ट्रार। फाइलिंग का मतलब होता है, फाइलिंग का मतलब होता है बेटा सबमिट, फाइलिंग का मतलब होता है सबमिट करो। क्या आपका सर्कुलर, आपके एडवर्टाइजमेंट किसको, रजिस्ट्रार। रजिस्ट्रार पहले चेक करेगा कि जो जो बातें आपने सर्कुलर में लिखी है, जो जो बातें आपने एडवर्टाइजमेंट में लिखी है वो करेक्ट है, फैक्ट है या नहीं है। अगर वो सेटिस्फाइड होगा बातों से तो ही वो आपको आपका सर्कुलर या एडवर्टाइजमेंट इशू करने की अप्रूवल देगा, अदरवाइज नहीं देगा। तो जी हाँ, company has to file, company has to submit copy of circular advertisement sign by all director with the registrar of the company. उसके बाद में अगर रजिस्ट्रार सेटिस्फाइड है तो वो अप्रूवल देगा। अप्रूवल होने के बाद इशू कर सकते हो। इशू का मतलब होता है ऑफर कर सकते हो आपका कलर एडवर्टाइजमेंट। जी हाँ, उसके लिए भी रूल है, आपको एटलीस्ट कम से कम एक वर्नाकुलर, एक इंग्लिश लीडिंग न्यूज़पेपर और एक आपके जो स्टेट में कंपनी रजिस्टर्ड है उस स्टेट की लैंग्वेज में आपको एडवर्टाइजमेंट करना कंपलसरी है। लेट्स सी, Only after the 30 days of the filing copy to circular advertisement with the registrar, the company can issue the circular advertisement. Company can send the circular to the member. Circular किसको देंगे? Member, through register post, speed post या ईमेल के द्वारा कैसे भी भेज सकती है। बट अगर मैं बात करूं किसकी बेटा, पब्लिक की, फॉर इनवाइटिंग द पब्लिक आपको क्या करना है, पब्लिश करना है the advertisement one English newspaper and one vernacular newspaper, जी हाँ, with circular wide circular state where the company is registered. जी हाँ, जहां पे आपका रजिस्टर ऑफिस लोकेटेड है उस स्टेट, जैसे महाराष्ट्र में रजिस्टर्ड आपका office, company registered office Maharashtra में, तो एक मराठी न्यूज़पेपर जो ज़्यादा बिक रहा है और एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देनी है। अगर आपकी कंपनी गुजरात में रजिस्टर्ड है तो आपको एक गुजराती न्यूज़पेपर और एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देनी पड़ेगी। ये रूल है उनका, ठीक है बेटा, समझ में आया यहाँ तक। और उसमें फोर्थ पॉइंट है एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर में बेटा, क्या जो भी आपने सर्कुलर और जो भी आपने एडवर्टाइजमेंट रजिस्ट्रार के पास फाइल की है उसको थर्टी डेज में डिक्लेयर करना है, ठीक है, थर्टी डेज में पब्लिश कर देना। और वो वो अप्रूवल हुआ एडवर्टाइजमेंट, वो अप्रूवल हुआ सर्कुलर कितने दिन तक वैलिड रहेगा, तो sir the circular advertisement is a valid for only six month from the date of end of financial year which was issue और डेट विच एनुअल जनरल मीटिंग। जी हाँ, जिस दिन आपकी एनुअल जनरल मीटिंग खत्म हो रही है उसके सिक्स मंथ तक ही वो वैलिड रहेगा। उसके बाद दोबारा नया सर्कुलर, नई एडवर्टाइजमेंट आपको आपके रजिस्ट्रार के पास भेजनी पड़ेगी, फिर अप्रूवल लेना पड़ेगा और फिर मार्केट में पब्लिश कर सकते हो। एक बार अप्रूवल लेके वो बार बार यूज कर सकते नहीं हो। जी हाँ, तो अगर आप ये पॉइंट को ध्यान से देखो, पॉइंट नंबर एट को, तो उसमें आपको चार पॉइंट मिल जाएंगे। पॉइंट नंबर एट में क्या लिखा था, सर्कुलर एंड एडवर्टाइजमेंट। तो जब मैं एडवर्टाइजमेंट या सर्कुलर बनाऊँ तो सबसे पहले क्या लिखना है मेरे को, उसमें मेरी खुद की फाइनेंशियल पोजीशन लिखनी है, मैं क्या स्कीम प्रोवाइड कर रहा हूँ वो लिखनी पड़ेगी, फिर मैं सिक्योर्ड दे रहा हूँ या अनसिक्योर्ड वो लिखना पड़ेगा। उसके साथ में अगर सिक्योर्ड है तो मुझे डिपॉजिट ट्रस्टी का नाम भी लिखना पड़ेगा। राइट माय डियर स्टूडेंट, ये डिटेल है, याद रहेगा। और क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने आपको जो रेटिंग दी है वो भी लिखनी पड़ेगी। तो टोटल छह पॉइंट है, फिर से एक बार रिपीट कर दो। फर्स्ट आपका फाइनेंशियल पोजीशन बता दीजिए, फिर आप क्या स्कीम दे रहे हो वो बता दीजिए, फिर कितना सिक्योर्ड है या कितना अनसिक्योर्ड है वो बता दीजिए। अगर सिक्योर्ड है तो कौन आएगा, डिपॉजिट ट्रस्टी का नाम भी वहां पे आएगा। राइट माय डियर स्टूडेंट। और साथ ही साथ आपको क्या बताना है बेटा, तो आपकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने क्या रेटिंग दी है वो भी आपको उसमें मेंशन करनी पड़ेगी। Right my dear student. And amount to word, अगर प्रीवियस ईयर में कोई अमाउंट किसी का लीन है, आउटस्टैंडिंग है, बाकी है, तो कितना पैसा देना बाकी है अभी भी डिपॉजिटर को, वो मेंशन करना पड़ेगा। राइट माय डियर स्टूडेंट, ये छह पॉइंट है।
फिर उसमें ही पॉइंट नंबर बी है, जो भी आपने एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर बनाया वो किसको फाइल करना है, रजिस्ट्रार को। और रजिस्ट्रार को फाइल करने के विद इन थर्टी डेज आप अपना सर्कुलर एडवर्टाइजमेंट पब्लिश कर सकते हो। जब भी बात करूं पब्लिश करने की, इशू करने की, तो इशू दो न्यूज़पेपर में करना है। एक आपका registered leading newspaper of the state where your company is registered और दूसरा इंग्लिश न्यूज़पेपर। तो दो लैंग्वेज में आपको एडवर्टाइजमेंट देनी पड़ेगी, ठीक है। ये आपका एडवर्टाइजमेंट कब तक वैलिड रहेगा, तो within six month of your annual general meeting. और उसके बाद आपको नया सर्कुलर, नई एडवर्टाइजमेंट दोबारा बनी बनानी पड़ेगी अगर आपको डिपॉजिट एक्सेप्ट करने हैं तो। अपॉइंटमेंट ऑफ डिपॉजिट ट्रस्टी मैंने आपको पहले कह दिया, डिपॉजिट ट्रस्टी कब अपॉइंट होगा, ट्रस्टी कब आएगा, जब हम क्या इशू करें बेटा, सिक्योर डिपॉजिट। हाँ, और चार्ज ऑन असेट्स भी तीस दिन में देना पड़ेगा। व्हेन इशूइंग द सिक्योर, बेटा बहुत क्लियर बोला है, अगर कंपनी सिक्योर डिपॉजिट इशू करती है तो किसकी बात करें, एलिजिबल कंपनी की। And public company have to accept appoint one और मोर डिपॉजिट ट्रस्टी। और डिपॉजिट ट्रस्टी का काम करता है to protect the interest of the investors, right. The trustee protect the interest, यहां पे लिखा है protect the interest of the depositor. In case of the company default, अगर कंपनी पे करना भूल जाए तो हमने पहले भी देखा है कि ये जाके कंप्लेन करते हैं एनसीएलटी को, और एनसीएलटी इंस्ट्रक्शन देती कंपनी को, national company law board tribunal instruct करेगी कंपनी को कि पे कर दो, और कंपनी एनसीएलटी की बात नहीं सुनेगी तो हो सकता है कंपनी को फाइन और इम्प्रोजमेंट ऑफ डायरेक्टर हो सकता है। Be careful. सो यहाँ पे in repaying the deposit company sign the contract with the deposit trustee, उसको बोलते हैं ट्रस्ट डीड। जब भी कंपनी कॉन्ट्रैक्ट साइन करे तो क्या प्रिपेयर करेगी, trust deed. It contain the terms and condition. The deed has been signed at least seven day before issuing the circular and advertisement. जी हाँ, आपके एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर इशू होने के सात दिन पहले ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाना चाहिए अगर आप सिक्योर डिपॉजिट इशू कर रहे हो तो। Deposit trustees are own on the request of tenth depositor can call meeting of all depositor when company defaulter to repayment. Yes, company अगर पैसा देने में डिफॉल्ट हो जाती है तो वन टेन डिपॉजिटर जो ट्रस्टी होते हैं वो अपनी मीटिंग बुलाएंगे और कंपनी के पास जाके इंटीमेट करेंगे, एनसीएलटी को रिपोर्ट कर सकते हैं, फाइल कर सकते हैं। इसीलिए डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट करना जरूरी है। तो be careful, appointment of deposit trustee कब करना है, तो before appointment of deposit trustee कब करना है, जब सिक्योर डिपॉजिट आप इशू कर रहे हो या एक्सेप्ट कर रहे हो तब। यस, कब करना है, तो before issuing the advertisement circular seven day before हो जाना चाहिए, ट्रस्ट डीड में ट्रस्ट डीड प्रिपेयर हो जानी चाहिए। और ये डिपॉजिट क्या करते हैं, डिपॉजिट ट्रस्टी क्या करते हैं, तो डिपॉजिट ट्रस्टी करते हैं protect the interest of the depositor. If company default in repayment according to terms and condition then they make complaint to the NCLT, और एनसीएलटी उसके अगेंस्ट में क्या करेगी, ऑर्डर इशू कर सकती है।
दस point, create charge on assets. जी हाँ, फिर से सवाल याद है, डिपॉजिट ट्रस्टी, डिपॉजिट ट्रस्टी कब अपॉइंट करोगे? जब आप सिक्योर कर रहे हो। डिपॉजिट ट्रस्टी के साथ में मैंने पहले कहा जब भी डिपॉजिट ट्रस्टी आएगा तो साथ साथ में चार्ज ऑन असेट्स भी करना पड़ेगा अगर आप सिक्योर डिपॉजिट इशू कर रहे हो तो। Company accepting secure security deposit from the public within the within the कितना दे बेटा, विद इन द थर्टी डेज, कितना डे बेटा, thirty days of acceptance has to create a charge on its tangible assets from the amount not less than amount of deposit accepted plus your interest. Yes, जैसा हमने डिबेंचर में पढ़ा था, the minimum amount of the security should be equal to the amount not covered by the deposit insurance. The security is created in favor of the deposit trustee. और जो भी आप चार्ज ऑन असेट्स करोगे वो डिपॉजिटर के नाम पे नहीं करोगे, डिपॉजिट ट्रस्टी के नाम पे करोगे। अगर कंपनी डिफॉल्ट हुई तो डिपॉजिट ट्रस्टी अपने डिपॉजिटर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक्शन लेगा, राइट। तो ये दस पॉइंट क्लियरली आपके मेंशन हो गए। एक बार छोटा सा मैं आपको रिकेप करा देता हूँ, फिर बाकी बचे हुए दस पॉइंट की तरफ हम बढ़ेंगे। जी हाँ, सो फर्स्ट पॉइंट आपने छोटे very very small small word में हम बता देते हैं, नंबर इजी याद रखना बेटा, फटाक से खत्म करते हैं। अमाउंट ऑफ Deposits कितना होना चाहिए, तो पहले या ये डिसाइड करो कंपनी कितनी होती है। तो कंपनी ऐसे देखो तो चार है और ऐसे देखो तो तीन है। चार में कौन कौन सी है, तो पहली कंपनी का नाम है प्राइवेट कंपनी, दूसरी कंपनी का नाम है पब्लिक और तीसरी कंपनी का नाम है गवर्नमेंट। मैं बोलूँगा गवर्नमेंट कितना, तो सबके आगे एक वर्ड फिक्स है। क्या वर्ड फिक्स है बेटा, क्या वर्ड फिक्स है? Not more than, not more than, not more than कितना बेटा, हंड्रेड परसेंट। नॉट मोर देन कितना, यहाँ पे दो है, पब्लिक कंपनी में दो लोग हैं, पहला एलिजिबल और दूसरा other than eligible. Eligible not more than twenty five percent from its member. और अगर एलिजिबल कंपनी की बात करूं, एलिजिबल कंपनी की बात करूं बेटा, तो ten percent, not more than ten percent और not more than twenty five percent, not more than ten percent from member और not more than twenty five percent from public. Government कितना percent, thirty five percent, same, not more than thirty five percent of of share capital and free reserve. Be careful, और ये सब परसेंटेज कितने हैं, शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व का total aggregate amount of share capital and free reserve का हंड्रेड परसेंट ज्यादा नहीं ले सकते, पच्चीस परसेंट ज्यादा नहीं ले सकते अपने मेंबर से, दस परसेंट ज्यादा नहीं ले सकते अपने मेंबर से, कौन सी एलिजिबल कंपनी, और पच्चीस परसेंट से ज्यादा नहीं ले सकते अपने पब्लिक से, right my dear student. Government thirty five percent. Duration कितना बोला, minimum six month, maximum thirty six month. अगर स्पेशल कंडीशन है तो बिफोर सिक्स मंथ भी रीपेमेंट हो सकता है, that is three months, right. पर वो टेन परसेंट ज्यादा ले सकते नहीं है।
नो डिमांड डिपॉजिट, जी हाँ, company always time deposit accept करती है, डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करेगी। ये मैच्योरिटी पीरियड पे रीपेमेंट करती है, इसको कहते हैं time deposits. After completing time company will repay your money, not on your demand. Company issue कर सकती है सिक्योर्ड एंड अनसिक्योर्ड। और याद रखना जब भी सिक्योर डिपॉजिट इशू करेगी तो ये तीन चीज जरूर हो जाएगी। सिक्योर डिपॉजिट आया तो याद रखना बेटा आपका अपॉइंटमेंट ऑफ ट्रस्टी होगा, क्रिएट चार्ज ऑन असेट्स होगा, कंपलसरी है। यस, एप्लीकेशन फॉर्म में क्या करवाएंगे, डिक्लेरेशन कि the amount is accepted by company from the deposit is not borrow from any other person. Joint name कितने लोगों का company, the depositor can keep 3 name या 3 member is a joint, not more than, not more than 3 peoples. Nomination, yes, at any time आप नॉमिनी का नाम ऐड करवा सकते हो। सर्कुलर एडवर्टाइजमेंट में पॉइंट है A B C D. A point में आपको लिखना क्या है, तो आपके content of advertisement, content of advertisement कितनी थी बेटा, 6 थी। पहले आप क्या करने वाले हो, तो सबसे पहले आपका आपको लिखना है कि कंपनी जो आपके डिपॉजिट एक्सेप्ट करने वाली उसके बारे में कितनी कंडीशन बेटा, यहाँ पे 6 कंडीशन है जो हमने अभी थोड़ी देर पहले अच्छे से डिक्लेयर किए या डिस्कस किए। अगर आप पहले बता दीजिए कि आपका, आपका फाइनेंशियल पोजीशन क्या है कंपनी की, सबसे पहला पॉइंट वो आएगा। फिर आपको बताना है कि कंपनी आपके सिक्योर्ड इशू कर रही है अनसिक्योर्ड, कंपनी की स्कीम क्या है, कंपनी का प्रीवियस ईयर में अगर कोई डिपॉजिट रीपेमेंट करना बाकी है तो वो बता दीजिए। साथ में आपको डिपॉजिट ट्रस्टी का नाम देना पड़ेगा और क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का नाम भी देना पड़ेगा। बी पार्ट में तो एडवर्टाइजमेंट जो भी आपने सर्कुलर एडवर्टाइजमेंट बनाया वो सबमिट करना है किसको, रजिस्ट्रार को, विद इन द 30 डेज फिर आप पब्लिश कर सकते हो। फिर आपके सी पॉइंट में बोला है कि ऑलवेज 2 न्यूज़पेपर में आपको क्या करना है, इशू करना है, एक आपकी इंग्लिश न्यूज़पेपर और एक आपकी state language where your company is registered. और फाइनली आपकी वैलिडेशन कितने टाइम तक वो एडवर्टाइजमेंट या सर्कुलर वैलिड रहता है, तो only for 6 month of the your annual general meeting. Appointment of deposit trustee, अगर सिक्योर डिपॉजिट इशू किए हैं तो आपको डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट करना पड़ेगा, right, before issuing the before issuing the circular advertisement of 7 days. उससे ट्रस्ट डीड भी साइन करवा लेनी है। ट्रस्ट डीड में टर्म्स एंड कंडीशन होती है related to the depositor, company and trustees, right. Create charge on assets कर देने आपको बेटा within 30 days from the declaration of the your advertisement. और चार्ज ऑन असेट्स होके किसके नाम पे, ट्रस्टी के नाम पे, डिपॉजिट ट्रस्टी के नाम पे। चलिए आगे बढ़ते हैं, 10 के 10 पॉइंट मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छे से आपको समझ गए होंगे। अब हम चलते हैं सर पीछे के 10 पॉइंट कंप्लीट करने के लिए। टोटल 20 टर्म्स एंड कंडीशन है एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट की। तो लेट्स सी डिपॉजिट इंश्योरेंस। जी हाँ, जब भी कंपनी पब्लिक डिपॉजिट इशू करती है या एलिजिबल पब्लिक कंपनी जब पब्लिक से पैसे डिपॉजिट के नाम के एक्सेप्ट करती है तब वो कंपनी को इंश्योरेंस लेना पड़ेगा।
ठीक है, कंपनी नीड टू टेक, कौन इंश्योरेंस लेगा? कंपनी लेगी। Company need to take deposit insurance at least 30 day before issue the circular या एडवर्टाइजमेंट। जी हाँ, कंपनी जब भी एडवर्टाइजमेंट या सर्कुलर देगी तो कंपनी श्योर हो चुकी है पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करने वाली है, तो जितने अमाउंट का वो क्या करने वाली है, एक्सेप्ट करेगी डिपॉजिट, उतनी वैल्यू का आपको इंश्योरेंस लेना पड़ेगा। If the amount of deposit plus interest amount is 20,000, insurance to be taken compulsory. जी हाँ, बीस हज़ार से ज़्यादा पैसा तो हर कंपनी उतना तो लेती है, तो मैं कहूँगा कि कंपलसरी है डिपॉजिट एक्सेप्ट करना। हाँ, बीस हज़ार से कम का पैसा है तो आपको इंश्योरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है, अगर आपकी कंपनी कौन से बेटा, अगर कंपनी एक्सेप्ट ऑब्टेन करती है क्रेडिट रेटिंग, इसका मतलब क्या, जब भी कंपनी सिक्योर डिपॉजिट इशू करने जा रही है या कंपनी जब भी बोरोइंग कर रही है किससे बेटा, पब्लिक से, तो उसको अपने आप को क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से रेटिंग करवाना कंपलसरी है। जी हाँ, और जो भी रेटिंग आएगी वो एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर में लिखना पड़ेगा, और वो दो इंडिपेंडेंट एजेंसी होनी चाहिए। Every company has to get the credit rating its deposits and include rating in the circular and advertisement. इतना लिखा तो भी चलेगा। आपके एडवर्टाइजमेंट क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से जो भी आपको रेटिंग दिया है, ए ए ए बी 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 या सी या फिर डी, डी दिया तो भी डिफॉल्टर, तो जो भी रेटिंग आपको मिली है वो आपको मेंशन करना पड़ेगा। The credit rating agency consider the, क्या देखते हो लोग, आपकी net worth of the company, company के पास में कितना शेयर कैपिटल है, कितना फ्री रिजर्व है, ये सब चेक करती है। और देखती है लिक्विडिटी पोजीशन, आपकी कंपनी की लिक्विड पोजीशन क्या है, कब तक आपकी कंपनी वाइंड अप होने वाली है। एबिलिटी टू रीपे, जी हाँ, आपकी कंपनी की रीपे करने की कैपेसिटी कितनी है, है ना, time of the etcetera, and accordingly give the rating. बहुत सही चीज, ये चार चीज को कंपनी चेक करती है। सबसे पहले आपकी फाइनेंशियल पोजीशन देख लेती है, मतलब क्या नेटवर्क देखती है, फिर आपकी लिक्विडेशन कंपनी की पोजीशन देखती है, कितनी स्ट्रेंथ है, कितने लंबे तक चलेगी कंपनी। एबिलिटी टू रीपे, क्या कंपनियां जो पैसा ले रही है वो फ्यूचर में रीपे कर पाएंगी। ऐसी बहुत सारी चीज़ों को कंसिडर करके अपनी रिपोर्ट तैयार करती है और वो रिपोर्ट के बेस पे वो देती है आपको रेटिंग, ठीक है। और ये जो भी रेटिंग देंगे वो रेटिंग आपको मेंशन करना पड़ेगा, जिसके बेस पे डिपॉजिटर अपना डिसीजन लेते हैं। तो लेट्स सी 11 पॉइंट में डिपॉजिट इंश्योरेंस लेना है at least 30 day before. Credit rating agency से अपने आपको रेटिंग करवाना है, और क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या कंसिडर करते हो, net worth, liquidity position, ability to repay, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या दिया बेटा, open depository repayment reserve account. जी हाँ, चाहे आप शेयर इशू करो, चाहे आप डिबेंचर इशू करो, चाहे आप डिपॉजिट इशू करो, कंपनी जो भी चीज इशू करती है तो पब्लिक जब भी पैसे देगी वो किसी ना किसी बैंक अकाउंट में देगी। तो हर एक टाइम आपको एक स्पेशल अकाउंट बनाना पड़ता है और वो बैंक अकाउंट ऑलवेज याद रखना शेड्यूल बैंक में ही होना चाहिए। तो be careful, open a deposit repayment reserve account.
ये वो अकाउंट है जहां से रिपेमेंट किया जाएगा डिपॉजिटर को, ठीक है। सो कैसे है क्या है ध्यान देना। Every company accepting deposit to open in a schedule bank. जी हाँ, ये जो डिपॉजिट का कोई भी हो, शेयर कैपिटल के लिए जो अकाउंट ओपन करो, कॉल मनी अकाउंट ओपन करो, डिबेंचर के लिए जो अकाउंट ओपन करो, ये जो भी अकाउंट है वो ऑलवेज शेड्यूल बैंक में होने चाहिए। कंपनी डायरेक्टली पैसे लेती, एक्सेप्ट नहीं करती है। डिपॉजिट रीपेमेंट रिजर्व अकाउंट, जैसे कि अपने डीआरआर पढ़ा था, डिबेंचर रिडम्पशन रीपेमेंट अकाउंट, ऐसा यहाँ पे है डिपॉजिट रीपेमेंट रिजर्व का एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा कंपनी को। Every year on और before thirty April company has to deposit amount not less than 15%। पंद्रह परसेंट पैसा कंपनी को हर साल थोड़ा थोड़ा अपने प्रॉफिट से रिजर्व में निकालना पड़ेगा, क्योंकि मैच्योरिटी पे डिपॉजिटर का पैसा रिपे करना कंपलसरी होता है। अदरवाइज अगर वो सिक्योर्ड है तो आपके असेट्स सेल कर सकते हैं। The amount of deposit on maturity during the current year, following financial year, this account can be used only for repaying the deposits. जी हाँ, कंपनी को ये जो पैसा है वो रीपेमेंट के लिए ही यूज करना है। राइट माय डियर स्टूडेंट। चलिए पॉइंट नंबर 14, डिपॉजिट रिसिप्ट। जी हाँ, जब जब आप पैसा जमा करोगे कंपनी में एज अ पब्लिक डिपॉजिट, तो कंपनी आपको क्या इशू करेगी, रिसिप्ट। तो फिलिंग द ब्लैंक्स में आता है कंपनी कितने दिन में डिपॉजिट रिसिप्ट इशू करती है, तो बी केयरफुल, टेक्स्ट बुक में आपकी फिलिंग द ब्लैंक्स है। Company has to be deposit receipt to the depositor within the 21 day from the date of receipt of money. जिस दिन डिपॉजिटर से पैसा कंपनी बैंक में एक्सेप्ट करती है उसके 21 दिनों के अंदर अंदर डिपॉजिट रिसिप्ट इशू कर देना है। प्लीज ध्यान रखना, 21 day deposit receipt. The receipt has to be signed by office duly authorised by the board of director. जी हाँ, ऑफिशियल की साइन होनी चाहिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से ऑथोराइज होना चाहिए। रिसिप्ट कंटेंट, रिसिप्ट में क्या क्या होगा, बट ऑब्वियसली भाई रिसिप्ट में name and address of the depositor तो होगा, आपने कितना पैसा डिपॉजिट किया वो भी लिखा होगा, कंपनी आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करेगी वो भी लिखा होगा, कंपनी आपको कब रीपे करने वाली है वो भी लिखा हुआ होगा। तो यस, डिपॉजिट रिसिप्ट 21 दिन पहले, यस 21 डे के अंदर मिल जानी चाहिए from the acceptance of deposit money. Deposit receipt duly sign होनी चाहिए by the directors and the company officer. साथ साथ में बोला गया है डिपॉजिट रिसिप्ट में क्या होना चाहिए, तो but officer name and address of depositor होगा, कितना पैसा आपने डिपॉजिट किया वो लिखा होगा, rate of interest and repayment की डेट ये डिपॉजिट रिसिप्ट में लिखी हुई होनी चाहिए। Right my dear student, clear हुआ? फिर से देख लेते हैं चार पॉइंट क्या क्या पढ़े हमने नए। तो 11 से अगर देखने गए तो डिपॉजिट क्या करते बेटा, डिपॉजिट जब भी आप इशू करो तो आपको क्या देना है, इंश्योरेंस देना है।
क्रेडिट रेटिंग से ऑब्टेन करना है रेटिंग आपको। Yes, open deposit repayment reserve कितना percent, at least 15%, minimum amount 15% आपको हर साल क्या करना है, डिपॉजिट रिपेमेंट रिजर्व अकाउंट में ट्रांसफर करना पड़ेगा। राइट माय डियर स्टूडेंट, वो भी कौन सी बैंक होनी चाहिए, शेड्यूल बैंक होनी चाहिए। डिपॉजिट रिसिप्ट कितने में रिपेमेंट कर देना है, 21 day from the acceptance of deposit money. जिस दिन से डिपॉजिट मनी ले लिया उसके 21 दिन के अंदर आपको डिपॉजिट रिसिप्ट दे देनी चाहिए। ड्यूली साइन होना चाहिए ऑफिशियल का और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से ऑथोराइज होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। रजिस्टर ऑफ डिपॉजिट, हाँ जी, अगर सिक्योर डिपॉजिट है तो आपको उसके लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा आपका प्रॉपर रजिस्टर। जी हाँ, name and address, rate of interest, ये सब लिखना पड़ेगा। तो देखते हैं, company has to maintain the separate register for deposit accepted और रिन्यूअल इट रजिस्टर ऑफिस। जी हाँ, द डिटेल, ये रजिस्टर में लिखेंगे क्या, details of the deposits along with the details of the depositor should be enter in the register of the deposit within the 7 day. ये याद रखना बेटा प्लीज, रिसिप्ट 21 दिन में, deposit register must be prepare within the 7 day from the date of issue of receipt. जिस दिन आपने डिपॉजिटर को रिसिप्ट इशू कर दी उसके 7 दिनों के अंदर अंदर डिपॉजिट रजिस्टर प्रिपेयर हो जाना चाहिए। नाउ यहाँ पे एक वर्ड दिया है, कंफ्यूज मत होना जरा भी, दिया है रिटर्न ऑफ डिपॉजिट। रिटर्न मतलब submission of detail to the register. Finally देखो, हमने पैसे ले लिए, हमने रजिस्टर भी बना दिया, अब एग्जैक्टली आपके पास में कितने डिपॉजिटर्स आए हैं, आपने कितना डिपॉजिट मनी एक्सेप्ट कर लिया है, ये सभी डिटेल आपको आपके रजिस्टर को देनी पड़ेगी। तो company has to file, file मतलब क्या करना है बेटा, सबमिट करना है। क्या करना है, सबमिट करना है ऑन और बिफोर 30 जून, 30 जून के पहले every year the register of the company the return of deposit, deposit के रिटर्न सबमिट करने, जैसे आप लोग टैक्स फाइल करते हो ना, वैसे ये रिटर्न पे करना है। द रिटर्न मतलब क्या बेटा, detail is deposit with the company on 31 March. हर 31 मार्च के मार्च के समय कंपनी के कितने डिपॉजिटर है, कितने रीपे हो गए, कितना इंटरेस्ट पे कर दिया, ये सब डिटेल आपको रिटर्न करनी पड़ेगी रजिस्ट्रार को। जी हाँ, एक और टर्म्स एंड कंडीशन है 17 नंबर पे, डिपॉजिटर को आप पे क्या करते हो, तो बट ऑब्वियसली डिपॉजिटर को आप fix rate of interest pay करते हो, ठीक है जी। अगर आपने टाइम पे पैसा नहीं दिया तो क्या होगा, वो भी यहाँ पे लिखा है, the maximum rate of interest on deposit up to guidelines given by the RBI, वो कुछ 12.5% है आरबीआई की गाइडलाइंस के हिसाब से, और जो भी गाइडलाइंस है उससे ज़्यादा इंटरेस्ट आप दे नहीं सकते हो, क्योंकि पता है ना बैंक और कंपनी, अब ये दोनों लोग पब्लिक से डायरेक्ट पैसा एक्सेप्ट करने वाले, तो आरबीआई ने बैंक को भी बोला है और कंपनी को भी गाइडलाइंस दिए। कंपनी कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए एक लिमिट से ज़्यादा इंटरेस्ट देंगे नहीं, भले वो कैपेबल है फिर भी वो नहीं देंगे। तो yes, the rate of maximum rate of interest कितना है, तो it should be guidelines given by the RBI, mostly 12.5% है। In case of the premature, हाँ आपने सपोज आपने डिपॉजिट दिया है कंपनी को ट्वेंटी एट मंथ्स के लिए, है ना, और हमने पढ़ा है जो भी डिपॉजिट है वो डिमांड डिपॉजिट नहीं है, और मैं जाके कंपनी में जीत करूँ कि भाई मुझे 28 महीने नहीं रखने हैं, मुझे अभी अर्जेंट में पैसे की जरूरत है, और मैं मेरी मैच्योरिटी के पहले पैसे क्या करवा रहा हूँ, रीपेमेंट करवा रहा हूँ, तो in case of the premature repayment the deposit company can deduct 1%। जो भी कंपनी ने आपको प्रॉमिस किया है इंटरेस्ट रेट का, समझो 10% किया है, तो कंपनी फिर आपको 9% ही पे करेगी, 1% की पेनल्टी लगेगी from the rate of the interest stated in the time of the acceptance of deposit. जी हाँ, मैच्योरिटी के पहले अगर आप रिपेमेंट लेने जा रहे हो तो उन्होंने आपने आपका वादा तोड़ा, कंपनी उसका वादा तोड़ेगी। जी हाँ, आप आपके टाइम के पहले जा रहे हो तो कंपनी ने जो भी प्रोमिस किया था उससे 1% लेस अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट आपको पे किया जाएगा। साथ ही साथ deposit of the maturity claim but not repay. भाई देखो सर, मैं तो टाइम पे ही गया, 28 महीने हो गए, 28 महीने बाद मैं कंपनी में गया, मेरे पैसे मैंने कंपनी से मांगे, और कंपनी अगर आपको आपके पैसे देने में डिफॉल्ट हो जाती है, मैच्योरिटी पे अपना पैसा रिपे नहीं करती है, तो depositor mature claim but unpaid by the company, the company has to pay penal rate of interest that is 18%। जी हाँ, ऐसे तो इंटरेस्ट रेट 18% से ज़्यादा देने का प्रावधान नियम नहीं है, बट अगर कंपनी फेल हो गई ना रिपे करने में तो उसको 18% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा डिपॉजिटर को। मतलब ये छोटे हैं, शॉर्ट टर्म है, बट कड़े नियम है। जी हाँ, दोनों के लिए अगर आप बिफोर मैच्योरिटी पैसे ले रहे हो तो आपको 1% लेस मिलेगा, और कंपनी मैच्योरिटी में फेल हो गई तो आपको 18% रेट ऑफ इंटरेस्ट उनको देना पड़ेगा, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं 18 पॉइंट के ऊपर, rights and alter the terms and condition. क्या कंपनी अपने टर्म्स एंड कंडीशन को चेंज करना चाहे तो कर सकती है? तो भाई देखो, सर्कुलर इशू हो गया, पैसे एक्सेप्ट हो गए, उसके बाद वादे बदली होते नहीं है, जो बोला है वो करना पड़ेगा, तो बी केयरफुल। यहाँ पे क्या बोला है, अ कंपनी can not, बेटा कंपनी can not इधर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अल्टर, अल्टर का मतलब है चेंज। कंपनी बेटा कंपनी क्या नहीं कर सकती है, कंपनी चेंज नहीं कर सकती है terms and condition of deposit, deposit trust deed and deposit insurance contract once the circular advertisement is issued.
are accepted by the company. एक बार सर्कुलर बन गया, एक बार एडवर्टाइजमेंट बन गई, पैसे आ गए, उसके बाद आप कुछ भी हो जाए आपके टर्म्स एंड कंडीशन को बदली कर सकते नहीं हो। 19 डिक्लेरेशन या disclosure of the financial statement. जी हाँ, a company has to disclose in this financial statement by way of notes money received from the directors, relative और in case of the private company the contraventing the provision of the act. जी हाँ, कंपनी को हर बार डिक्लेयर करना पड़ेगा उसने पैसे किससे लिए हैं, डिक्लेरेशन इज कंपलसरी है। और अगर समझो कंपनी ये टोटल 19 नियम बताए मैंने आपको, ये 19 में से किसी भी टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो नहीं करती है, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट गलत कर दिया, मैच्योरिटी पीरियड फॉलो नहीं कर रही है, अगर सिक्योर डिपॉजिट पे charge on assets during the 30 days नहीं दे रही है, अगर रिसिप्ट 20 डेज के अंदर डिक्लेयर नहीं करती from the date of acceptance of deposits, तो भाई कंपनी अगर अपने रूल्स को फॉलो नहीं करती है तो इम्प्रोजमेंट डायरेक्टर को हो सकता है, वो हर एक ऑफिसर को सजा हो सकती है, पेनल्टी हो सकती है जो ये टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो नहीं करते। इसीलिए ये 20 कंडीशन डिपॉजिट एक्सेप्ट करने के पहले पता होनी चाहिए। जी हाँ, as per the company act an officer of the company वो इज डिफॉल्ट, जो क्या है बेटा डिफॉल्टर है, जिसने ये रूल्स को ब्रेक किया है, प्रोविजन को नहीं फॉलो किया, contravention of the any provision of the act, punishment and fraud. The Maharashtra government passed the Maharashtra Protection of Interest of the Depositor in 1999 to protect the interest of the depositor. Company in Maharashtra will be punished for the contraventing the provision. जी हाँ, महाराष्ट्र में आपको कॉन्ट्रावेक्टिंग करने के ऊपर पनिशमेंट है बेटा। चलो तो ये पूरे टॉपिक को एक बार आराम से टोटल 20 पॉइंट है उसको देख लेते हैं। अमाउंट ऑफ डिपॉजिट, अगर अभी अभी चैनल पे आए हो तो कंसंट्रेट करना, पूरा आंसर वेरी शॉर्ट में आपको कंप्लीट कर देता हूँ। अमाउंट ऑफ Deposits, तो अमाउंट ऑफ डिपॉजिट किसका अमाउंट ऑफ डिपॉजिट कैलकुलेट किया जाता है वो भी ध्यान रखो। तो यहाँ पे आएगा शेयर कैपिटल और फ्री रिजर्व का परसेंटेज लिया जाएगा। तो यहाँ पे लिख देता हूँ not more than, private company में कितना बेटा 100%, पब्लिक कंपनी अगर अदर देन एलिजिबल है, जो एलिजिबल नहीं है वो कितना परसेंट लेगी, not more than not more than 25% from their director, relative of director and member. और अगर वो प्राइवेट कंपनी ने पब्लिक कंपनी है और वो एलिजिबल है तो मेंबर से नॉट मोर देन 10% और पब्लिक से not more than 25%। Government company है तो 35%। Sir period of tenure minimum 6 month, maximum 36 month, but under special circumstance अगर कंपनी चाहे तो मिनिमम 3 मंथ्स के लिए भी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है।
सर, पर उसके लिए रूल फिर चेंज होगा, 25% नहीं रहेगा, वो कितना परसेंट हो जाएगा, 10% deposit, not more than 10%। अगर 3 मंथ्स के लिए एक्सेप्ट कर रही है स्पेशल सर्कमस्टेंस में तो 10 टके से ज्यादा पैसा ले नहीं सकती है फ्री रिजर्व शेयर कैपिटल का। नो डिमांड डिपॉजिट, कोई भी कंपनी टाइम डिपॉजिट पैसा एक्सेप्ट करेगी, मैच्योरिटी पे रिपेमेंट करेगी, जब डिपॉजिट में मांगे तब रिपेमेंट होने वाला नहीं है। सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड डिपॉजिट एडवर्टाइजमेंट में डिक्लेयर करना है। एप्लीकेशन फॉर्म में क्या करना है बेटा, डिक्लेयर करना है। क्या करना है, declaration that amount is deposited is not borrow from any other person, ये लिखवाना है हर एप्लीकेंट से। जॉइंट नेम यस, मिनिमम नहीं मैक्सिमम 3 लोगों का नाम जॉइंटली आप रिसिप्ट में लिखवा सकते हो। नॉमिनी जी हाँ, एड एनी टाइम, जब चाहो तब अपना नॉमिनी का नाम ऐड करवा सकते हो। एडवर्टाइजमेंट सर्कुलर में 4 पॉइंट थे, A B C D, A में 6 पॉइंट थे, content of advertisement and circular. उसमें हम लोग क्या लिखते हैं, सबसे पहला पॉइंट फाइनेंशियल पोजीशन लिखते हैं, फिर scheme provided by the depositor लिखते हैं, सिक्योर अनसिक्योर का पोर्शन लिखेंगे, साथ ही साथ में आपको बताना है आपका क्रेडिट रेटिंग बताना है, डिपॉजिट ट्रस्टी का नाम भी वहां पे मेंशन करना है, और एनी डिफॉल्टमेंट है रिपेमेंट का फ्यूचर पास्ट का तो वो भी मेंशन करना पड़ेगा। जी हाँ, एडवर्टाइजमेंट जो भी बनाई है, सर्कुलर बनाई, वो रजिस्टर के बाद सबमिट करना पड़ेगा। सबमिशन के 30 दिन के अंदर अंदर आप उसको पब्लिश कर सकते हो, और वैलिडिटी पीरियड 6 मंथ से ज़्यादा का नहीं है सर्कुलर एडवर्टाइजमेंट का। क्लियर एवरीवन? जी हाँ, appointment of direct, appointment of deposit trustee, अगर आप सिक्योर डिपॉजिट कर रहे हो तो डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट करना कंपलसरी है। 20,000 से ज़्यादा का डिपॉजिट लिया तो डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट करना कंपलसरी है बच्चा। एक या एक से ज़्यादा डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट कर सकते हो। डिपॉजिट ट्रस्ट डीड बना लेनी है बेटा, be careful before issuing the circular advertisement. Create charge on assets, जी हाँ सिक्योर है तो चार्ज ऑन असेट्स भी देना पड़ेगा within the thirty days from the acceptance of deposit. Tangible assets देना पड़ेगा अगर सिक्योर है तो। डिपॉजिट इंश्योरेंस लेना पड़ेगा compulsory before the before the thirty days from the issue of circular advertisement. Obtaining credit rating, जी हाँ आपको एक या एक से ज़्यादा क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से आपको रेटिंग करवाना पड़ेगा और जो भी रेटिंग आएगी वो मेंशन करना है सर्कुलर एडवर्टाइजमेंट में। क्या क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या चेक करती है, तो आपकी नेटवर्क चेक करती है, आपकी नेटवर्क चेक करती है, आपकी लिक्विडिटी पोजीशन चेक करती है, रिपेमेंट की कैपेबिलिटी चेक करती है और उसके बेस पे आपका क्रेडिट रेटिंग कर, किया जाता है। ओपनिंग डिपॉजिट रिजर्व अकाउंट करना है। डिपॉजिट रिसिप्ट कितने में दे देनी बेटा आपको, तो एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट के 21 डे, जी हाँ 21 दिन के अंदर अंदर आपको आपकी डिपॉजिट रिसिप्ट इशू कर देनी है। रजिस्टर टू द डिपॉजिटर या हर एक रिटर्न टू द डिपॉजिटर करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, इंटरेस्ट पे करना है। इंटरेस्ट में भी रूल है कि अगर कंपनी कंपनी को मैक्सिमम इंटरेस्ट कितना देना है as per the guidelines of the RBI. अगर प्री मैच्योरिटी रिपेमेंट हो रहा है तो भैया अगर डिपॉजिटर अपने मैच्योरिटी पीरियड से पहले पैसे ले तो वन परसेंट लेस करके इंटरेस्ट देगी कंपनी, और अगर कंपनी मैच्योरिटी पे रिपेमेंट करने फेल हो गई तो भाई याद रखना आपको 18% इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा कंपनी को। राइट टू अल्टर, जी नहीं, कंपनी अपने टर्म्स एंड कंडीशन अल्टर कर नहीं सकती अगर उसने एडवर्टाइजमेंट और सर्कुलर इशू कर दिया है तो, पब्लिश कर दिया है तो। डिस्क्लोज एंड फाइनेंशियल पोजीशन बताना पड़ेगा। और महाराष्ट्र गवर्नमेंट एक्ट 1990 के अंडर, 1999 के अंडर अगर कोई भी आपने टर्म्स एंड कंडीशन ब्रेक की तो you are eligible for punishment. जी हाँ, पनिशमेंट दे दी जाएगी, right my dear student. So यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया पूरा आंसर। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग जाके डिस्कस करेंगे एक्सेप्टेंस के प्रोसीजर। दोनों दो ही आंसर बचे, acceptance of deposit from public के procedure and acceptance deposit from member के प्रोसीजर। बच्चा प्यार से दोनों सेम है, दोनों भी पैसे ले रहे हैं, दोनों भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, बट the condition है कि याद रखना, पब्लिक से पैसे ले रहे हो तो आपको एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ेगी, और मेंबर से या डायरेक्टर और रिलेटिव ऑफ डायरेक्टर से पैसे ले रहे हो तो आपको सर्कुलर इशू करना पड़ेगा। सो, अगर आपने मेरा 5.3 वीडियो देखोगे तो 5.4 वीडियो ऑलमोस्ट सेम रहेगा, तो एक वीडियो पे दो काम होने वाले बच्चों, सो टेंशन लेना नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching our video. ये 20 की 20 कंडीशन आपको समझ में आ गई होगी बच्चों। सो चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बच्चा शेयर करना नहीं भूलना, कमेंट करना नहीं भूलना, क्योंकि आप जैसे और भी बहुत सारे बच्चे हैं जिनको इनकी ज़रूरत है।